आज का वीडियो सुक्र ग्रह के रासी परिवर्तन से संबन्दित है तो यह वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने दर्सकूं से एक प्रस्न पूछना चाहता हूँ अगर आप जानते हैं तो इस प्रस्न का उत्तर आप जरूर दीजिए आप इसे कमेंटे बॉक्स में जरूर लिखें आज के लिए आपका प्रस्न है अगर किसी भी कुंडली में सुक्र की मंगल और राहु के साथ यूति बनी है या दृष्ट्री संबन्द है तो ऐसे में वहा कि दर्सक जानते हैं कमेंटे बॉक्स में जरूर दीजिए तो अब शुरूआत करते हैं आज के वीडियो की हर ब्यक्ति यहां चाहता है कि उसे जीवन में अनेक प्रका की सुक्षुईदाएं उपलब दो हो उसका जो ब्यक्तित्तु हो वहां बहुत आकर्शक हो वहां कुंडली में सुक्र ग्राह मजबूत हो यहां संभाव नहीं है तो ब्यक्ति के जीवन में सुक्र के मजबूत इस्तिति और कमजोर इस्तित का ब्यक्ति के इन छेत्रूं में बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है इसके साथ सुक्र की मजबूत इस्तिति कुंडली में होन अपने प्रतिकूल राश में गोचर उसी तरह से नक्षत्र में सुक्र की क्या इस्तिति है यहां ब्यक्तिके जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है सुक्र ग्रह को इस्त्री ग्रह माना गया है और यहां एक सौम्मि ग्रह हैं सुक्र दैत्याचार यह होने के बाद भी सुप फलों को देने वाले ग्रह हैं तो इसलिए कुंडली में इनकी प्रतिकूल और अनकूल अवस्ता का ब्यक्ति के जीवन पर कहीं न कहीं बहुत भारी मात्रा में प्रभाव पड़ता है तो अगर हमें जीवन में इस तरह के जो भी सुख है चाहे भौतिक सुख हो या दामपत्य सुख हो या अपने सरीर को लेकर सुंदर्ता को लेकर जो ब्यक्ति को एक आनंद के अनुभूती होती है वह सब सुक्र ग्रह पर ही निर्भर करता है इसके साथ सुक्र ग्रह सुक्र सम्रिद्ध के कारक ग्रह भी है जोतिस सास्त्र में ने प्रजनन का भी कारक ग्रह माना गया है किसी भी जातक की कुंडली में सुक्र ग्रह उजब्यक्ति की पतनी का कारक भी होता है विबा के लिए भी सुक्र को एक मुख्य ग्रह माना गया है दिन की बात करें तो सुक्र का सुक्रुवार का दिन माना गया है किसी भी कुंडली में सुक्र की कमजोर अवस्ता को हम माता लक्षमी और माता दुर्गा की पूजा करकर उन्चे सम्मन्दित जो जैसे स्री सूक्त है कुंजिका स्तोत्र है या दुर्गा सप्तसती है हम इन्हें पाणकर सुक्रग्रा को मजबूत कर सकते हैं सुक्रग्रा को घर की सभाई और सरीर की सभाई बहुत ज़्यादा प्री है किसी भी घर में लक्समी का वास्ताब होता है जब घर में सभाई होती है तो इसलिए सुक्र ग्रह को अगर हमें अपनी कुंडली में मजबूत करना है तो हमें अपने सपाई के साथ साथ घर की सपाई का भी मुख्य रूप से ध्यान देना चाहिए अब यही सुक्र अपनी स्वरासी से निकल कर मंगल की ब्रिश्चिक रासी में प्रिवेश करने वाल में यहाँ अपने सत्रु देवगुरु ब्रस्पति के विशाखा नक्षत्र में होंगे उसके बाद 5 अक्टूबर 2021 को यहाँ अपने मित्र सनी के अनुरादा नक्षत्र में प्रिवेश करेंगे 17 अक्टूबर 2021 को यहाँ अनुरादा नक्षत्र से निकल कर अपने मित्र बूत के जेश्टा नक्षत्र से निकल कर अपने मित्र केतु के मूल नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तो इस समाय आवदी में 2 अक्टूबर से 5 अक्टूबर के बीच में यहाँ अपने सत्र के नक्षत्र में गोचर करेंगे। तो इस समाई दावरान बहुत से जात्कों को प्रतिकूल फलूं की प्राप्ति होगी और बाकी बचे हुए गोचर समाई में जो एक सामान नी राशिपल होता है वह मैं आपके समक्षि प्रस्तुत करने वाला हूँ तो कल की वीडियो में मैं बता चुका हूँ आपको प्रत्थम की छह राशिया आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे बाकी बची हुई छह राशिया जिसमें तुला ब्रिष्चिक धनू मकर कुम्बमीन इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंग तुलारासी के लिए शुक्र प्रथम भाव और अस्टम भाव के स्वामी होते हैं। बर्तमान समय में शुक्र का यहा गोचर आपके बाणी और कुटुम्ब के दृती भाव में होनी जा रहा है। इस गोचर काल की अवदी में आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। और इस समय अवदी में आपको पैसु की कमी महसूस नहीं होगी। साथिसाथ धन अर्जन के जो साधन है उसमें भी इस समय अवदी में बृद्धी देखी जाएगी। इस अवदी के दौरान आप गैरकानूनी तरिकों से भी धन अर्जन कर सकते हैं। लेकिन यहा तरिका सही न इस समय अवदी में इस राशी के जात्कूं का पढाई में भी अच्छा मन लगेगा। और किनी गहरे रहशियों को इस समय में आप उजागर कर सकते हैं। फैसन और इवेंट प्रवंदगूं के लिए यहा जो समय अवदी रहेगी यहा बहुत सुब साबित होगी। इस समय इस समय अवदी में आपकी माता के स्वास्त से सम्मंदित कुछ परिशानी आपको जरूर हो सकती है। और आप इस समय अवदी में पारिवारिक सुख्य प्रति भी आकर्शित होंगे। साथी परिवार के सदश्यों के साथ आप इस समय अवदी में जादा समय जो लोग अपने परिवार से दूर रह रहे हैं उन्हें इस समयावदी में अपने घर जाने का मौका मिल सकता है इस रासि के महिला जात्कों को कुछ स्वास्त से संबंदित परेसानिया आ सकती हैं साथ ही आपको इस समय अवदी में ब्यावसाय से संबन्दिन निवेश सोच समझ कर करना है क्यूंकि हानी होने की संभावना बन रही है। इस गोचरकाल को सुप करने के लिए माता लक्षमी की पूजा करें। बात करते हैं ब्रिश्चिक रासी की। ब्रिश्चिक रासी के जात्कूं के लिए सुक्र, सब्तमभाव और द्वादस भाव के स्वामी होते हैं। बर्तमान समय में यहां आत्मा के प्रथमभाव में गोचर करेंगे। इस गोचर की अवधि में जो विप्रीत लिंगी लोग हैं वहां आपकी और आकर्शित होंगे। इस समय अवधि में आप खुश रहेंगे। इस समय अवधि के दौरान आप किसी कलात्मक स्थान या खुली हवा का आनंद ले सकते हैं। इस गोचर की अवधि में आप सुनदर्ता के प्रसंशक होंगे। विबाहित जात्कूं का भी अपने पार्टनर के साथ अच्छे संबंद होंगे। और इस समय अवधि में आप अपने पार्टनर के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं। सिंगल जातकूं के लिए भी यहां गोचर अनकूल गोचर रहेगा, जो सिंगल जातक इस समय वदी में साथी की सोच रहे हैं, तो उसे एक मनचाहत पार्टनर मिल सकता है, जो लोग कला या डिजाइनिंग के छेतर में कारी कर रहे हैं, उनके लिए यहां गोचर बहुत सुब गोचर बनेगा, इस समय वदी में आपकी रस्तनात्मक्ता चर्म पर होगी, इस समय वदी में आप किसी अतुल्य कृति का निर्मार कर सकते हैं, आयाद निर्याद से संबंदित ब्योशाय करने वाले जातकूं को, इस समय ब्योशाय में बिद्धी देखी जाएगी, इस समय गोचर काल की अवदी में आप अपने सुक्षिदाओं के संसादनों में अपना धन खर्च कर सकते हैं, इस गोचर काल को सुप करने के लिए एक चांदी का चोको टुकड़ा अपने पर्स में जरूर रखे, बात करते हैं धनुराशी की, धनुराशी की जातकूं के लिए सु अश्टम और इकादस भाव की स्वामी होते हैं, इस गोचर काल की अवदी में ब्याई और विदेश यात्रा के द्वाव में सुक्र का गोचर होनी जा रहा है, शुक्र का यहाँ गोचर आपके लिए मिश्रित परिणाम लेकर आएगा, इस समय अवदी में आपको धन इस समय अवदी में आपके आमदर्नी से जादा खर्चे हो सकते हैं, और बेवजय की जीजूं पर आपका धन खर्च हो सकता है, विबाहित जातकूं के जीवन में इस समय अवदी में कुछ परिशानिया देखी जा सकती हैं, इसलिए आपको हर इस्तिति को सुल जाने के बिदेश से जुड़े ब्यावशाय करने वाले लोगों के लिए यहाँ जो गोचर रहेगा यहाँ बहुत सुब रहेगा, इस दोरान आपको सफलता मिल सकती हैं, लेकिन आपको इस समय अवदी में एक बात का विसेश रूप से ख्याल रगना है, कि आपको किसी प्रकार के भी गहर कानूनी कारियों से बच कर रहना होगा, अन्यथा आप किसी परिशानी में फच सकते हैं, इस गोचर काल को सुप करने के लिए ओम, स्रिंग, स्रिये नमा, मंत्र का प्रतिदे 108 बार जाप करें, बात करते हैं मकर रासी की, मकर रासी के लिए सुप्र, पंचम और दस भाव के स्वामी होते हैं, इस गोचर काल की आवदी में वहाँ आई और लाप के इकादस भाव में गोचर करेंगे, यह समय आपके लिए बहुत हितकारी साबित होगा, इस समय आवदी में आप आर्थिक लाप भी कमा सकते हैं, कार्य छेत्रे में भी आपके बरिश्टू द आप तो हो सकती है, इस समय आवदी के दोरान सामाजिक डायरे में भी पृतिष्टा में बृद्ध देखी जाएगी, इस समय आवदी के दोरान लोग आपसे सलाह लेना चाहेंगे, और आपकी संगत भी रखना चाहेंगे, कला, पराविद्या, इंटीर, आध्यात्म और तं इस समय आवदी के दोरान आप बहुत खुश मिजाज रहेंगे, और लोगों के बीच आकरशन का केंद्र बने रहेंगे, इस आवदी में आपके दोस्तों में भी बृद्ध देखी जाएगी, स्वास्त के लिहाद से भी यह गोचर आपके लिए सुप साबित होगा, इस गो कारग्राम आने गए हैं, क्यूंकि सुक्र कुम्बरासी के लिए चौथे भाव और नौम भाव के सौमी होते हैं, बर्तमान गोचर की अवदी में यहाँ आपके कर्म के दसम भाव में गोचर करने जा रहे हैं, इस समय अवदी में आप बहुत ज़्यादा उर्जावान रहे कर्यार छेत्र में भी आपको सफलता की प्राप्ति होगी, यहाँ कोई माइने नहीं रखता है कि आप नौकरी करते हैं या ब्यावचाई, यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो इस समय अवदी में आपके पर्मोसन के भी चांस बन रहे हैं, आपके सीनियर सू द्वारा आपको पर्मोसन की भी प्राप्ति हो सकती है, परिजनू का भी आपको इस समय अवदी के दौरान भरपूर सहयोग देखने को मिलेगा, प्रोपर्टी पर निवेस करने के लिए यहाँ समय आपके लिए बहुत सुब साबित होगा, इस समय अवदी में आप भौतिक संशाद पर अपना धन खर्च करेंगे, जिससे आपको संतुष्टी और खुशी की प्राप्ति होगी, इस समय अवदी में आपको कोई पैत्रिक संपत्ती मिलने की भी संभावना बन रही है, विद्यार्थियों के लिए भी यहाँ गोचर बहुत सुब गोचर साबित होगा, इस समय काल की अवदी में, आपको सुक्रवार के दिन गुलाभी वस्तु को धारण करना चाहिए, बात करते हैं आज के अपनी अंतिम रासी मीन रासी के जात्पूं के लिए सुक्र तीसरे और आखवे भाव के स्वामी होते हैं, इस गोचर का अवदी में भागई के नव महाव पर सुक्र का गोचर होने जा रहा है यहाँ गोचर आपके लिए मिले जुले परिणाम लेकर आएगा सामानी रूप की बात की जाए तो इस गोचर की दोरान खुद को खुश मैसूस करेंगे जीवन में छोटे मोटे पलूं का भी आप इस समयावदी में आनंद लेंगे कारी छेत्र में भी आप अपनी बुद्धिमता से कारी करेंगे जिससे आपको कारी छेत्र में सपलता की प्राप्ती होगी हालाकि इस समयावदी में आपका भाग्य आपके साथ बहुत अधिक अच्छा नहीं होगा अपने अच्छे प्रियासू के बाद भी आप इस समयावदी में अपने बरिष्टू का दिल नहीं जीत पाएंगे, आप ध्यान गूर विद्याओं के ओर इस समयावदी में आकर्शित हो सकते हैं, लब रिलेशन्सिप को लेकर आपको इस समयावदी में सावधान होनी की स्वास्त के लिहाद से यागोचर आपके लिए सामान्य सावित होगा। इस गोचर काल को सुप करने के लिए सुक्रुवार के दिन तुलसी का पौदा जरूर लगाएं, तो यहती बाकी बची वी जो छे रास्या हैं, उन पर सुक्र के गोचर से पढ़ने वाला प्रभाव। तानियो